दोस्तों फाइनली मैं माकोतो शिंकाई की एक और एनिमे मूवी की एक्सप्लेनेशन लेके आ गया हूँ। जी हाँ दोस्तों, वही माकोतो शिंकाई जिनकी Your Name Weathering With You और the Garden of Words anime movies हमने ऑलरेडी अपने चैनल पे एक्सप्लेन कर रखी हैं। ये सारी की सारी एनिमे एकदम मास्टरपीस थी। दोस्तों, जिस एनिमे मूवी को आज मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, उसका नाम है 5 Centimeters Per Second, जिसे जापानीज में बियो सोकुगो सेंची मेतोरू नाम से जाना जाता है। इस एनिमे की मुझे कब से आप लोगों की ढेर सारी रिक्वेस्ट आ रही थी। मैंने इस एनिमे को अभी तक इसीलिए एक्सप्लेन नहीं किया था क्योंकि मुझे लग रहा था कि एनिमे कुछ ज्यादा ही डीप है, पता नहीं मैं इस एनिमे को ठीक से एक्सप्लेन कर भी पाऊंगा या नहीं। बट जब आप सबने हद ही कर दी तो मुझे फिर इसकी भी एक्सप्लेनेशन लेके आनी ही पड़ी। इसे IMDb में दिए हैं 7.6 स्टार्स आउट ऑफ 10, my anime list में से दिए हैं 7.63 स्टार्स और रॉटन टोमेटोज में इसका 88% का ऑडियंस स्कोर है। इसने वर्ल्ड वाइड अराउंड 256,000 डॉलर्स की कमाई की है, जो कि होती है इंडियन करेंसी में मोर देन 119 लाख रुपीज। दोस्तों, मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये एनिमे है तो रोमांटिक ड्रामा, पर इसमें स्टोरी से ज्यादा जिंदगी से रिलेटेड ढेर सारी बातें हैं और ये बातें बहुत ही ज्यादा गहरी है जो हमें जिंदगी का सच बताती है। अगर आप ऐसे सीरियस एनिमे के शौकीन हो तभी इस वीडियो को देखना। तो ये तो हो गई इस एनिमे की स्पॉइलर फ्री इंट्रोडक्शन। अब ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए इस डीप एक्सप्लेनेशन का शुभारंभ करते हैं।
हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। This is me Anurag and you are watching Animeloft.
दोस्तों, ये मूवी तीन एपिसोड्स में डिवाइड की गई है। तो पहले एपिसोड का नाम है the chosen cherry blossom, जिसमें हमें सन 1991 के एक लड़के और एक लड़की की कहानी बताई गई है। लड़के का नाम तोनो Takaki होता है और लड़की का नाम अकारी शिनोहारा। एक्चुअली ये दोनों बचपन में अलग अलग शहर में रहते थे। इन दोनों की थर्ड ग्रेड खत्म होने के बाद इनके पेरेंट्स की टोक्यो में ट्रांसफर हो गई, जहां फिर इन्हें सेम स्कूल में फोर्थ ग्रेड में एडमिशन लेनी पड़ी। और यहीं ये दोनों एक दूसरे से पहली बार मिलते हैं, क्योंकि दोनों ही स्कूल में न्यू थे और दोनों के इंटरेस्ट में भी सिमिलैरिटीज थी, तो दोनों ही धीरे धीरे आपस में अच्छे दोस्त बन गए। इंट्रोवर्ट होने की वजह से वो दोनों ज्यादा किसी और क्लासमेट के साथ इन्वॉल्व नहीं होते थे और लाइब्रेरी में एक दूसरे के साथ पढ़ाई किया करते थे, जिस वजह से क्लास के बाकी सभी स्टूडेंट्स ये रूमर फैलाने लग गए थे कि इन दोनों का आपस में चक्कर चला हुआ है। क्लासमेट्स ने इन्हें टीज करना भी शुरू कर दिया था, बट स्टिल इन्होंने फिर भी अपनी दोस्ती नहीं तोड़ी। इसके बाद समय के साथ साथ ये दोनों बड़े हुए और इनकी दोस्ती और भी ज्यादा गहरी होती गई। सिक्स्थ ग्रेड में जब एक दिन ये दोनों कुछ चेरी ब्लॉसम ट्री के पास से गुजर रहे थे, तब शिनोहारा Takaki को बताती है कि क्या तुम्हें पता है चेरी ब्लॉसम के पत्ते 5 सेंटीमीटर पर स्पीड की रफ्तार से पेड़ से गिरते हैं। और यहाँ पे शिनोहारा विश करती है कि वो अगले साल भी चेरी ब्लॉसम Takaki के साथ ही देखना चाहती है। इसके कुछ दिनों बाद एक रात Takaki को शिनोहारा का कॉल आता है। शिनोहारा ने टेलीफोन बूथ से Takaki के घर पे कॉल किया हुआ था और शिनोहारा बहुत ही ज्यादा रो रही थी। शिनोहारा Takaki को बताती है कि उसके फादर का ट्रांसफर लाफाफुने टाउन पे हो गया है, इसलिए वो स्कूल छोड़कर वहाँ शिफ्ट होने जा रही है और आगे की पढ़ाई भी वो वहीं कंटिन्यू करेगी। ये सुन के Takaki बहुत ही ज्यादा डिप्रेस हो जाता है। इसके बाद से हम देखते हैं कि Takaki अब से बहुत ही ज्यादा डिप्रेस रहने लग गया था। वो शिनोहारा के बिना खुद को बिल्कुल अकेला महसूस करने लगा था। लाइक शिनोहारा के जाने से उसकी जिंदगी अधूरी हो गई हो। कुछ महीने बीतने के बाद Takaki को शिनोहारा का एक लेटर आता है, और अब से ये दोनों एक दूसरे को लेटर्स भेज के बात किया करने लगते हैं। दोस्तों एक्चुअली इन दोनों के पास सेलफोन्स नहीं थे। ये सेलफोन्स के लिए थे भी बहुत छोटे और उस समय वैसे भी सेलफोन्स इतने ज्यादा पॉपुलर भी नहीं हुआ करते थे, तो इनके पास एक दूसरे से कॉन्टेक्ट करने का यही एक रास्ता था। इसके बाद ऐसे ही एक और साल बीत जाता है और अब Takaki के फादर उसे बताते हैं कि उन्हें कागोशिमा सिटी पे शिफ्ट करना होगा, जो कि बहुत दूर कंट्री के दूसरी तरफ एक आइलैंड में था। इवेंचुअली Takaki इस वजह से Shinohara से और भी ज्यादा दूर हो जाता। तो Takaki Kagoshima पे शिफ्ट होने से पहले एक आखिरी बार Shinohara से मिलने का सोचता है, क्योंकि शायद ही इसके बाद वो फिर कभी Shinohara से मिल पाता। Takaki अपनी सिटी से Shinohara के टाउन तक पहुंचने का पूरा प्लान बनाता है और ये बात Shinohara को लेटर में बताता है। अब दोनों ही एक दूसरे से इतने समय बाद मिलने को बेकरार थे। Takaki के प्लान के अकॉर्डिंग उसकी ट्रेन एग्जैक्ट रात को सात बजे Shinohara की टाउन के रेलवे स्टेशन में पहुंच जाती, तो वो उसे ठीक सात बजे वहां स्टेशन पे मिलने को बुलाता है। इसके बाद वो तय किए गए दिन ट्रेन पकड़ता है। उसके ट्रेन में बैठते ही स्नोफॉल भी शुरू हो जाती है। Takaki पहली बार ट्रेन से आउट ऑफ सिटी ट्रेवल कर रहा था। वो बहुत ज्यादा नर्वस होता है और Shinohara के ही ख्यालों में खोया होता है। जैसे जैसे समय बीतता जाता है बाहर स्नोफॉल और भी ज्यादा तेज होने लग जाती है। देखते ही देखते बर्फ का तूफान आ जाता है, जिसकी वजह से ट्रेन रोक कर डिले करनी पड़ती है। Takaki इस वजह से घबराने लगता है क्योंकि उसने Shinohara को सात बजे का टाइम दे रखा था और अब वो सात बजे को स्टेशन नहीं पहुंच पाएगा। ट्रेन बीच बीच में जिस जिस भी स्टेशन में रुकती है लेट स्टार्ट होके और ज्यादा डिले होती जाती है। ट्रेन में हम देखते हैं कि Takaki ने Shinohara के लिए एक लेटर लिखा हुआ था जो वो आज उसे देने वाला था। शायद इसमें Takaki ने Shinohara के लिए अपनी फीलिंग्स लिखी हो, बट Takaki की किस्मत इतनी खराब थी कि वो एक लेटर एक स्टेशन में तेज हवा के झोंके की वजह से दूर उड़ जाता है। ये देख के Takaki की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसके बाद अब ट्रेन Shinohara के स्टेशन पहुंचने वाली थी कि तभी ट्रेन को बीच पटरी में रोकना पड़ जाता है क्योंकि रेलवे ट्रैक पूरा बर्फ से भर चुका था। Takaki जितना जल्दी पहुंचना चाहता था उतना और ज्यादा लेट होता जाता है। अब उसके लिए एक एक मिनट जैसे मानो एक एक घंटे बराबर बीत रहा हो। इसके बाद फाइनली Takaki की ट्रेन Shinohara के स्टेशन पहुंच जाती है। ट्रेन से उतरते ही Takaki Shinohara को अपने सामने पाता है, जो कि अब तक वहीं बैठ के उसका इंतजार कर रही थी। Takaki Shinohara के पास जाके उसे पुकारता है। जैसे ही Shinohara अपना सर ऊपर करके उसे देखती है, उसका हाथ पकड़ लेती है और जोर जोर से रोने लगती है। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि Shinohara Takaki के लिए खाना लेके आई थी। Takaki को बहुत जोर की भूख भी लगी हुई थी, तो वो मस्त मजे लेके खाता है। स्टेशन बंद होने का टाइम हो जाता है तो Shinohara Takaki को एक चेरी ब्लॉसम ट्री के पास ले जाती है। गिरती हुई स्नो जैसे मानो चेरी ब्लॉसम के गिरते पत्तों की तरह लग रही थी। तो Shinohara की Takaki के साथ चेरी ब्लॉसम वाली की गई विश भी एक तरह से यहाँ पे पूरी हो जाती है। इसके बाद यहाँ पे ये दोनों धीरे धीरे एक दूसरे के करीब आते हैं और एक दूसरे को किस करते हैं। Takaki को इस समय अपनी फीलिंग्स समझ ही नहीं आ रही थी। वो Shinohara के करीब आके बहुत ही ज्यादा अच्छा तो फील कर रहा था, बट सेम टाइम पे वो बहुत ही ज्यादा सैड भी था। ऐसा इसलिए क्योंकि उसे पता था कि अगले दिन वो Shinohara से हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। अब उसके लिए एक एक घंटा जैसे मानो एक एक मिनट में गुजर रहा था, जैसे उसके पास ये लम्हा ठीक से जी पाने का ज्यादा वक्त ही नहीं है। तभी अचानक Shinohara Takaki को कस के हग करती है और दोनों एक दूसरे की बाहों में बहुत ही सुकून महसूस करते हैं। पास में ही एक छोटा सा शेड था, तो वो आज की रात साथ में वहीं पे बिताते हैं और चिपक के चैन भरी नींद सो जाते हैं। अगले दिन सुबह होते ही Takaki के वापस जाने का वक्त आ जाता है। Shinohara Takaki को ट्रेन पे सी ऑफ करने आती है और दोनों के एक दूसरे को टेक केयर बोलते ही ट्रेन स्टार्ट हो जाती है। गाइस, साथ ही हम देखते हैं कि Shinohara ने भी Takaki के लिए एक लेटर लिख के रखा था, पर वो ये लेटर Takaki को दे ही नहीं पाई।
और एपिसोड वन यहीं पे खत्म हो जाता है। इसके बाद एपिसोड टू शुरू होता है, जिसका नाम होता है कॉस्मोनॉट। इसमें हम तकाकी की आगे की कहानी देखते हैं और साथ ही एक नई लड़की की भी, जिसका नाम कनाए सुमिदा था। टोक्यो से कागोशिमा शिफ्ट होने के बाद तकाकी पहली बार अपने न्यू स्कूल जाता है। अब तकाकी एट्थ ग्रेड में हो गया था। वह क्लासरूम में कनाए को उसकी क्लास में आए न्यू स्टूडेंट तकाकी को पहली बार देखते ही लव एट फ़र्स्ट साइट हो जाता है। कनाए बहुत ही इंट्रोवर्ट और शाय टाइप की लड़की थी। वो छिप छिप कर अपने क्रश तकाकी को स्टॉक किया करती थी। जैसे जैसे समय बीतता गया, कनाए हिम्मत करके तकाकी के साथ थोड़ी बहुत बातें करने लगी। तकाकी को भी कनाए अच्छी लड़की लगती थी तो तकाकी कनाए के साथ बहुत ही अच्छे से बिहेव किया करता था। तकाकी आर्चरी क्लब का मेंबर था तो वो स्कूल के बाद अपनी आर्चरी क्लासेस लिया करता था। कनाए उसकी क्लास खत्म होने का वेट करती थी ताकि वो दोनों अपने अपने स्कूटर में एक साथ घर की तरफ़ आ सके। इस तरह तकाकी और कनाए रोज एक साथ घर की तरफ़ आने के कंपेनियन बन जाते हैं। कनाए ने बीच बीच में कई बार ये भी नोटिस किया कि तकाकी छिप छिप के किसी को अपने फ़ोन में मेल लिखा करता था और न जाने क्यों दूर अनंत आसमान को देखा करता था। अब ट्वेल्थ ग्रेड भी खत्म होने को आई थी। सभी स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी सोच कर रख लिया था कि वो अपनी स्कूलिंग के बाद हायर एजुकेशन के लिए कहाँ जाएँगे। बट कनाए पूरी तरह ब्लैंक कैनवस थी। उसने अपने फ्यूचर के बारे में कुछ भी सोचकर नहीं रखा था, जिसकी वजह से कई बार कनाए की टीचर और उसके घर वाले उसे गाइड भी किया करते हैं। इसके बाद एक दिन शाम को कनाए देखती है कि उसके आने से पहले ही तकाकी घर को अकेला ही निकल गया है। कनाए भी अपने घर की तरफ़ जाती है और बीच रास्ते में उसे तकाकी का स्कूटर दिखता है और वहीं थोड़ी दूर वो घास में तकाकी को अकेला बैठा देखती है, जो अपनी दुनिया में खोया था और किसी को अपने फ़ोन पे मेल कर रहा था। कनाए उसके पास आती है और उससे पूछती है कि वो ट्वेल्थ खत्म होने के बाद कहाँ जाना चाहता है, जिसपे तकाकी उसे कहता है कि वो टोक्यो के किसी कॉलेज में एडमिशन लेगा। ये सुन के कनाए तकाकी को कहती है कि उसे हमेशा से ही लगता था कि तकाकी कहीं दूर जाना चाहता है। साथ ही कनाए कहती है कि तकाकी, तुम्हें देखे ऐसा लगता है जैसे तुम्हें सब पता है कि तुम अपनी ज़िंदगी में क्या कर रहे हो और आगे क्या करना चाहते हो। और यहाँ एक मैं हूँ जिसे यही नहीं पता कि मैं अगले दिन क्या करने वाली हूँ। ये सब सुनकर तकाकी कहता है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मुझे भी नहीं पता होता कि मैं अगले दिन क्या करने वाला हूँ। मैं हर पल कहीं खोया खोया सा रहता हूँ। मैं बस उतना ही करता हूँ जितना मैं अभी कर सकता हूँ। ये सुन के कनाए हैरान रह जाती है। सीन शिफ्ट होता है और हम तकाकी को उसके घर पे देखते हैं, जहाँ हमें पता चलता है कि तकाकी छिप छिप के अकेले में जो मेल्स लिखा करता था, वो कभी वो किसी को भेजता ही नहीं था। वो बस उनमें अपनी फीलिंग्स लिख के उसे डिलीट कर दिया करता था। एक्चुअली हुआ क्या, जब एट्थ ग्रेड में तकाकी टोक्यो से कागोशिमा नया नया शिफ्ट हुआ, तब धीरे धीरे शिनोहारा का तकाकी को लेटर भेजना कम होता गया और फिर एक टाइम ऐसा आया जब ये सब पूरी तरह कट ऑफ़ हो गया और ये दोनों एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में ही नहीं रहे। शायद शिनोहारा ने मूव ऑन कर दिया था और वो तकाकी को अब पूरी तरह से भूल चुकी थी। पर तकाकी आज भी इतने टाइम बाद भी शायद शिनोहारा को भूल नहीं पाया था। इवन वो एक सपना भी देखता है जहाँ वो शिनोहारा के साथ किसी दूसरे प्लेनेट पे बिल्कुल अकेला है। सीन शिफ्ट होता है और हम एक दिन कनाए को बीच पे देखते हैं जहाँ वो सर्फिंग करने को आई थी। वो पिछले छह महीने से सर्फ करना सीख रही थी, पर आज तक कभी भी एक बार भी ठीक से कर नहीं पाई। कनाए की बड़ी बहन कनाए से पूछती है कि क्या कनाए ने अपने फ्यूचर के बारे में कुछ सोचा, जिसपे कनाए कहती है कि फ्यूचर का तो पता नहीं, लेकिन उसे इतना ज़रूर पता है कि वो अभी वो हर एक चीज़ करेगी जो वो इस समय कर सकती है। इसके बाद कनाए फुल मोटिवेट होके सर्फ करने जाती है एंड इस बार वो बिना गिरे सर्फ कर लेती है। इस सबसे वो और भी ज़्यादा मोटिवेट हो जाती है और अपना लव तकाकी से कन्फेस करने का सोचती है।
आर्चर क्लास के बाहर तकाकी का वेट करते करते कनाए की हालत खराब हो रही थी। वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और पूरी लाल हो जाती है। तभी तकाकी अपनी क्लास खत्म करके बाहर आता है और कनाए के साथ स्कूटर की तरफ़ जाने लगता है। कनाए को समझ नहीं आ रहा होता कि वो अपनी बात कैसे कहे। तभी अचानक उसे पता नहीं क्या जोश आ जाता है। वो बिना कुछ कहे तकाकी की शर्ट पीछे से खींच के उसे रोक लेती है।
कहानी को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको कुछ कहना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी वीडियो को पॉज करके सब्सक्राइब बटन दबाकर लाल से ग्रे कर दो और साथ ही बेल आइकन को दबाना मत भूलना, क्योंकि हम ऐसी अलग अलग तरह की एनिमे एक्सप्लेनेशन वीडियोस हिंदी में लेके आते रहते हैं।
तकाकी उससे पूछता है कि क्या बात है, पर कनाए कुछ कह ही नहीं पाती और बहुत ज़्यादा एम्बेरस हो जाती है। इसके बाद दोनों अपने अपने स्कूटर्स में बैठ जाते हैं। कनाए देखती है कि उसका स्कूटर खराब हो गया है तो तकाकी कहता है कि आज हम दोनों एक साथ पैदल घर की तरफ़ चलते हैं। घर की तरफ़ जाते जाते पूरे रास्ते उनके बीच एक अजीब सा सन्नाटा था। बेचारी कनाए कुछ कह पाने की हिम्मत ही नहीं जुटा पा रही होती और अचानक उसकी आँखों में आँसू आ जाते हैं। कनाए मन में खुद को कहती है कि प्लीज़ प्लीज़ अभी मत रोना, कंट्रोल करो, पर कनाए से उसके आँसू कंट्रोल ही नहीं हो पाते और वो बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। तकाकी पीछे मुड़ के कनाए को रोता हुआ देख घबराते हुए उसे पूछता है कि क्या हुआ, पर कनाए कहती है कि कुछ नहीं। साथ ही कनाए मन में तकाकी से कहती है कि मैं तुमसे भीख मांगती हूँ, मेरे साथ इतना अच्छा बिहेव मत किया करो। तभी अचानक नेशनल स्पेस डेवलपमेंट एजेंसी से एक स्पेसक्राफ्ट ऊपर स्पेस की ओर लॉन्च होता है, जो तकाकी और कनाए दोनों का ध्यान अपनी तरफ़ खींचता है और कनाए चुप हो जाती है। इसके बाद तकाकी कनाए को उसके घर छोड़ देता है और कनाए को भी ये रियलाइज़ हो जाता है कि तकाकी तो उसे कभी देख ही नहीं रहा था। तकाकी की नज़रें तो हमेशा से कहीं दूर ही देख रही थी। तकाकी कनाए को बस एक अच्छा दोस्त मानता था और इसीलिए उसके साथ इतना अच्छे से बिहेव किया करता था। कनाए कभी भी तकाकी को वो नहीं दे पाएगी जिसकी तकाकी को तलाश है। कनाए की तकाकी को पाने की विश कभी भी पूरी नहीं हो सकती। ऐसा सोचकर कनाए ये डिसाइड करती है कि वो कभी भी अपना लव तकाकी से कन्फेस नहीं करेगी, पर वो तकाकी से प्यार करना भी कभी नहीं छोड़ेगी, ना आज ना कल ना ही कभी फ्यूचर में भी। ऐसा सोचकर कनाए रोते रोते सो जाती है और एपिसोड टू भी यहीं पे खत्म हो जाता है। इसके बाद एपिसोड थ्री शुरू होता है, जिसका नाम है 5 Centimeters Per Second, जिसमें हम तकाकी और शिनोहारा की आगे की कहानी देखते हैं। दोस्तों यहाँ पे अब हम साल 2008 तक पहुँच गए हैं, जहाँ तकाकी टोक्यो शहर में रहता है और एक कंपनी में प्रोग्रामर की जॉब करता है। लेकिन हम देखते हैं कि वो आज भी शिनोहारा को भुला नहीं पाया है। वो बहुत ही डिप्रेशन में होता है। ऐसा लग रहा था जैसे मानो वो अपनी ज़िंदगी जी नहीं रहा हो, बल्कि काट रहा हो। साथ ही हमें पता चलता है कि तकाकी की एक गर्लफ्रेंड भी है, जिसका नाम रिजा मिजुनो होता है। रिजा तकाकी को एक मैसेज भेजती है। तकाकी उसे पढ़ता तो है पर रिप्लाई नहीं करता, जिससे हमें ये पता चलता है कि तकाकी का रिजा से फाइनली ब्रेकअप हो गया है। रिजा पिछले तीन साल से तकाकी की गर्लफ्रेंड थी, पर हज़ारों मैसेज एक दूसरे को भेजने के बाद भी आज भी तकाकी का दिल इवन एक सेंटीमीटर भी रिजा के करीब नहीं आ पाया। दोस्तों हमें तो पता ही है ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि तकाकी का दिल तो आज भी कहीं और ही है। अपने ब्रेकअप और जॉब छोड़ने के बाद से तकाकी फ्रीलांसिंग करके अपना गुजारा करने लग जाता है। तकाकी कहता है कि मेरा दिल बहुत दर्द में है, मुझे ऐसा महसूस होता है जैसे मैं अंदर से पूरा खाली हूँ, मुझे नहीं पता कि मैं अपनी ज़िंदगी में आखिर कर क्या रहा हूँ। वहीं दोस्तों दूसरी तरफ़ हम शिनोहारा को लफाफोने टाउन में देखते हैं, जहाँ हमें पता चलता है कि शिनोहारा की तो अब तक एंगेजमेंट भी हो गई होती है।
एक दिन शिनोहारा को अपने घर में वही पुराना लेटर मिलता है जो उसने अपने स्कूल के दिनों में तकाकी के लिए लिखा था, पर जब तकाकी उससे मिलने आया था तब वो उसे ये दे ही नहीं पाई थी। इस लेटर को देख के शिनोहारा की पुरानी यादें ताजा हो जाती है और स्माइल करते हुए मन में सोचती है कि तब मैं तकाकी के साथ कितनी खुश थी। इसके बाद तकाकी और शिनोहारा दोनों को एक दूसरे का सपना आता है, जहां वो अपने सपने में अपनी उसी आखिरी मुलाकात को जी रहे होते हैं और विश करते हैं कि वो कभी ना कभी जरूर एक और बार चेरी ब्लॉसम साथ में देखेंगे। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें पता चलता है कि शिनोहारा अपनी शादी की तैयारी करने के लिए कुछ सामान वगैरह लेने टोक्यो शहर आती है। या वो उसी रास्ते से गुजरती है जहां उसने बचपन में तकाकी के साथ चेरी ब्लॉसम देखा था। जब वो वहां के रेलवे ट्रैक को क्रॉस कर रही होती है तभी अचानक तकाकी भी वहां से गुजरता है। दोनों को एक दूसरे का एहसास होता है, दोनों की दिल की धड़कनें बढ़ जाती है और दोनों ही एक दूसरे को देखने के लिए पलटने लगते हैं। पर इससे पहले वो एक दूसरे को देख पाते उनके बीच ट्रेन आ जाती है। तकाकी ट्रेन के जाने का वेट करता है। जैसे ट्रेन खत्म होती है तकाकी देखता है कि उसके सामने कोई नहीं होता। शिनोहारा वहां से चली गई थी। तकाकी स्माइल करता है और अपने रास्ते वापस चलने लगता है। और इसी के साथ एपिसोड थ्री और ये मूवी भी यहीं पे खत्म हो जाती है। दोस्तों कहानी बड़ी अधूरी सी लगती है, बट सैडली इसका कोई पार्ट टू नहीं है। हाँ, इसकी मांगा जरूर है जो कि मूवी से थोड़ी डिफरेंशिएट करती है। अब जनरली दोस्तों होता क्या है, पहले मांगा रिलीज होती है, फिर मांगा से इंस्पायर होके एनिमे बनाई जाती है। बट 5 Centimeters Per Second के केस में 2007 में पहले ये एनिमे रिलीज हुई थी और इसकी मांगा तीन साल बाद 2010 में रिलीज हुई। और दोस्तों ऐसा इसीलिए हुआ क्योंकि हम ह्यूमंस का नेचर ऐसा ही है, हम सैड एंडिंग को हजम नहीं कर पाते, जो कि पर्सनली मुझे बिल्कुल भी ठीक नहीं लगता। राइटर ने कहानी की सैड एंडिंग इसीलिए बनाई है क्योंकि वो चाहता है कि ये कहानी हमें एक सैड इमोशन पैदा करे। अगर किसी मूवी की कहानी की एंडिंग सैड हो तो इसका मतलब ये नहीं होता कि वो कहानी अच्छी नहीं थी और हम इसकी राइटर को गालियां देने लग जाएं। बट एक्चुअली में तो वो कहानी इतनी अच्छी थी कि जो इमोशन हमें राइटर अपनी कलम से पैदा करना चाहता था उसमें वो कामयाब रहा। दोस्तों जिस तरह से हम रोमांस, एक्शन या हॉरर को एक्सेप्ट और इंजॉय करते हैं, उसी तरह से हमें सैडनेस भी इंजॉय करनी चाहिए। किसी सैड कहानी को देखकर रोने का भी अपना ही मजा है। अगर कहानी की एंडिंग वैसे सैड ना होती तो जो इमोशंस उसे देखकर हमें आ रहे हैं वो कभी आते ही नहीं। वो कहानी खत्म होने के बाद हमारे दिमाग में कई दिनों तक घूमती ही नहीं। मेरी I want you to your pancreas वाली वीडियो में भी ऐसा ही हुआ। वहाँ पे भी बहुत लोग ये कहने लगे कि कहानी का एंड अच्छा नहीं था। कुछ तो कमेंट्स में मुझसे कहानी की एंडिंग चेंज करने की मांग तक करने लगे और कुछ ने तो इवन इसके राइटर को अब्यूज करना भी स्टार्ट कर दिया। बट आप खुद सोचो, अगर उस एनिमे की एंडिंग वैसी सैड ना होती तो क्या आप फुट कर रो रहे होते और कहते कि यार क्या कहानी थी ये, कसम से इसने रुला दिया। I don't know आपको मेरी बातें समझ आ रही है या नहीं, बट मैं काफी टाइम से ये बिहेवियर बहुत से लोगों का देखता आ रहा हूँ, तो मैं कब से ये बात आप लोगों से करना चाहता था और आज जाके मुझे इस एनिमे के थ्रू ये मौका मिला। So enjoy the sadness too. जो कहानी आपकी आंखों में आंसू ला दे वो वर्स्ट नहीं, सबसे बेस्ट कहानी है। ओके, वापस आते हैं 5 Centimeters Per Second पर। इसकी मूवी देखने के बाद फैंस बहुत डिप्रेस थे। फैंस की बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आने पर मूवी की कहानी पे थोड़ी चीजें एड ऑन करके इसकी मांगा रिलीज कर दी गई। गाइस मूवी की एंडिंग सीन में तकाकी शिनोहारा को तो नहीं देख पाया था, बट मांगा में पीछे मुड़ के तकाकी शिनोहारा को अपने सामने देख लेता है। ट्रेन की आवाज की वजह से वो शायद बात तो नहीं कर पाते, पर शायद तकाकी समझ जाता है कि शिनोहारा ने अपनी जिंदगी में मूव ऑन कर लिया है और वो भी स्माइल करके मूव ऑन करने का सोचता है। मांगा में हमें कनाए की भी आगे की कहानी देखने को मिल जाती है। कनाए फ्यूचर में एक नर्स बन गई थी। इतने काफी लंबे समय के बाद भी वो तकाकी को याद करती रहती थी। फिर एक दिन वो डिसाइड करती है कि वो टोक्यो जाएगी तकाकी को ढूँढने। कनाए टोक्यो में उसी चेरी ब्लॉसम वाले एरिया में जाती है, इस उम्मीद के साथ कि क्या पता तकाकी उसे वहीं मिल जाए। एक्चुअली तकाकी ने कभी इस जगह के बारे में कनाए को बताया होगा, जो कनाए को याद रह गया। कनाए को तकाकी नहीं मिलता तो वो फिर एक बेंच में आके बैठ जाती है। तभी उसे अपनी बड़ी बहन का कॉल आता है, जिसने कहीं से तकाकी के पेरेंट्स का फोन नंबर ढूंढ निकाला था। अपनी दी से बात करने के बाद कनाए तकाकी की यादों में खो जाती है, पर तभी अचानक अपने सामने से किसी आदमी को गुजरते हुए देख के हैरान हो जाती है। अब ये आदमी था कौन, ये हमें मांगा में तो नहीं बताया गया है। और दोस्तों यही खास बात है माकोतो शिंकाई की, वो हमेशा हमें ओपन एंडिंग में छोड़ देते हैं। अब यहाँ से अपने अपने ऊपर है कि आप आगे क्या सोचते हो। मे बी कनाए और तकाकी एक दूसरे को डेट करने लग जाएं। ये भी हो सकता है कि उस ट्रेन वाले इंसिडेंट के बाद तकाकी को देख के Shinohara का हार्ट मेल्ट हो जाए और वो अपने फियांसे से मैरिज करने का ना सोच, तकाकी के साथ अपनी लाइफ कंटिन्यू करने का सोचे। या ये भी हो सकता है कि वो सभी मूवी की तरह आगे अपनी अपनी अलग अलग जिंदगियां जिए। मैं तो बस आपको पॉसिबिलिटीज बता रहा हूँ, बाकी क्या मानना है क्या नहीं ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके, अब बात करते हैं एनिमे में छुपे डीप मीनिंग्स की। इस एनिमे ने ऐसी छोटी छोटी कहानियों के बीच में हमें ट्रूथ ऑफ लाइफ बता दिया है। जी हाँ, जिंदगी का सच, जो कि बहुत कड़वा है। एनिमे में आपने देखा कि कनाए तकाकी को पाना चाहती है और तकाकी Shinohara को। ये चीज हमें यही सिग्निफाई करती है कि जिंदगी में जिस भी चीज को हम पाना चाहते हैं वो हमें कभी नहीं मिलती और हमें जो मिलता है उसकी हमें कदर ही नहीं होती। इसी लाइन को अक्षय कुमार की आवाज में सुनो।
जो लड़की हमें चाहिए उसे हम नहीं चाहिए, और जिसे हम चाहिए वो किसको चाहिए?
गाइस ये एनिमे हमें ये भी सिंबलाइज करती है कि लाइफ में हमें मूव ऑन करते रहना चाहिए। मूवी में Shinohara तो कुछ समय तक तकाकी की यादों में खोई रहती है, बट इवेंचुअली अपने पास्ट को बुलाकर मूव ऑन कर लेती है। मूवी में ट्रेन वाले सीन में भी उसने ट्रेन के खत्म होने का इंतजार इसलिए नहीं किया क्योंकि वो मूव ऑन कर चुकी थी। उसने सच एक्सेप्ट कर लिया था कि उसकी जिंदगी अब किसी और के साथ है, इसलिए उसे लगा होगा कि तकाकी का वेट करने से उसे कुछ हासिल नहीं होने वाला, वो उसका पास्ट था, अब उसे सिर्फ अपने फ्यूचर में कंसंट्रेट करना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ हमने तकाकी को देखा जो कि इतना समय गुजरने के बाद भी खुद को मूव ऑन ही नहीं कर पाया था और डिप्रेशन में चला गया था। लेकिन लास्ट सीन में जब वो ट्रेन के खत्म होने पर अपने सामने Shinohara को नहीं पाता, तब वो भी ये रियलाइज कर जाता है कि Shinohara ने मूव ऑन कर लिया है और उसे भी अब मूव ऑन कर लेना चाहिए। शायद इसीलिए वो स्माइल भी करता है। एंड फाइनली ये एक्सप्लेनेशन यहीं पे खत्म हो जाती है। गाइस मूवी बहुत ही कॉम्प्लेक्स थी, एनिमे में बहुत से सीन्स आगे पीछे हैं, इसे आसान तरह से एक्सप्लेन करना बड़ा ही मुश्किल था, बट मैंने काफी टाइम लगा के इसकी स्क्रिप्ट लिखी ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो एक लाइक, एक कमेंट और कम से कम अपने दोस्तों के साथ एक शेयर तो बनता है। Question of the day, movie का नाम 5 Centimeters Per Second क्यों है? अगर आपको इस सवाल का जवाब पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपने जवाब जरूर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में। हर हर महादेव।